फिल्म केजिएफ चेप्टर टू को लेकर दर्शकों के बीच जैसे उत्सुता इन दनों देखने को मिल रही है उसे उमीद की जा रही है कि फिल्म बाहुबली का रिकोर्ड तोड़ने की ख्रमता रखती है हाल ही में रोकिंग स्टार यश्की फिल्म का टीजर रिलीस हुआ था और ये अभी तक टीजी से वारल हो रहा है यश्की केजिएफ टू के टीजर को यूट्यूब पर अभी तक 130 मिलियन से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं अब तो फैंस इस फिल्म की कहानी जानने का इंतजार कर रहे थे उनके लिए एक अच्छी खबर है इस फिल्म की कहानी लीग हो चुकी है आईए आपको बताए क्या होगी केजिएफ टू की कहानी खबर है कि केजिएफ चैप्टर टू की कहानी वहीं से शुरू होगी जहां इस फिल्म का पहला पार्ट खतम हुआ था कहानी में एक्टर यश्क के करदार रौकी ने अपनी मरती हुई मास से वादा किया था कि वो गरीबी में नहीं मरेंगे उनका ये वादा दूसरे भाग में पूरा हुगा इसकी जहलक मेकर्स केजिएफ चैप्टर टू के टीजर में दे चुके हैं टीजर में हमने देखा था कि वादा पूरा किया जाएगा केजिएफ चैप्टर में रौकी गरीबों का मसीहा बन गया था और अब केजिएफ चैप्टर टू में वो गरीबों की मदद भी करेगा और फिल्म में उनका सामना संजदत के किरदार अधीरा से होगा दोनों के बीच काटे की टकर देखने को मिलेगी माना जा रहा है कि दोनों कॉला गोल्ड माइन्स में एक दूसरे से टकराएंगे इसके साथ ही पॉलिटीशन और गैंक्स्टर्स के बीच होने वाले गोल्ड के व्यापार के बदले डाइनमिक को भी दिखाया जाने वाला है केजेफ चैप्टर टू में रोकी इतने समझदार है कि वो राजनीती के गंदे खेल और माफिया के बीच बनते समी करनों को समझने लगा है फिल्म केजेफ चैप्टर टू के लिए दर्शकों के बीच उतसुकता का एक कारण संजदत का किरदार अधीरा भी है निर्माताओं ने ये उतसुकता और भी बढ़ा दी है जब अधीरा की जलक फिल्म की टीजर में देखी गई अधीरा सूर्य वर्धन का भाई है जिसका सपना है कोलार गोल्ड माइन पर राज करना वही रोकी भी चाहता है कि वो इस सोनी के ख़दान पर राज करे आपको फिल्म की कहानी कैसी लगी हमें नीचे एक कमेंशेशन में ज़रूर बताएगा और आप फिल्म का कितना इंदजार करें हैं उस बारे में भी अपने विचार हमसे साजह करें वीडियो पसंद आई तो इससे लाइक और शेय करें और बाकी दूसरी खबरों और जानकारियों के लिए चैनल के साथ बने रहिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे